Hello students, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं trick to find formula of pyro, meta and hypo acids. Mainly हमें इनऑर्गेनिक CHEMISTRY में डाउट आता है कि किसी एसिड के आगे प्रीफिक्स यूज किया हुआ है। सपोज फॉर एग्जांपल एक एसिड गिवन है पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, तो हम कैसे उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला पता लगाएँ। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए एक सिंपल सा ट्रिक है जिसकी मदद से हम जान पाएंगे कि pyro, meta and hypo acids के फार्मूला को कैसे निकालना है। तो सबसे पहले हमारे पास पहला प्रीफिक्स है pyro. pyro प्रीफिक्स तब यूज होता है जब किसी भी एसिड के अंदर two molecules of oxy acid में से एक मॉलिक्यूल ऑफ वाटर रिमूव कर देंगे। ऑक्सी एसिड क्या होता है? जिसके अंदर नॉन मेटल या फिर metal plus hydrogen plus oxygen, ये तीनों एलिमेंट्स प्रेजेंट हो, उनको ऑक्सी एसिड बोलते हैं। जैसे कि H two S O four, H N O three, ये सारे जितने भी एसिड्स हैं ये सभी ऑक्सी एसिड्स हैं। तो अगर हम किसी भी ऑक्सी एसिड के दो मोल्स में से एक मॉलिक्यूल ऑफ वाटर रिमूव कर देंगे तो वो pyro बन जाता है। जैसे कि हमारा पहला एग्जांपल है H two S O four. H two S O four का अगर हमें pyro एसिड बनाना होगा तो हम क्या करेंगे, हमें क्या करना है, एसिड के टू मॉलिक्यूल्स लेके इनमें से एक मॉलिक्यूल ऑफ वाटर को रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पर क्या बचेगा, तो रिमूव करने के बाद हमारा बचेगा H two S two O seven. इस H two S two O seven को क्या बोलेंगे हम, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड। तो पायरोसल्फ्यूरिक एसिड कैसे बना है, उस पार्टिकुलर एसिड के दो मोल्स लेकर उसमें से एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव कर दिया तो वो pyro एसिड बन गया। इस पायरोसल्फ्यूरिक एसिड को हम ओलियम के नाम से भी जानते हैं। सेकंड हमारा एग्जाम्पल है H three P O four phosphoric acid. इसमें भी सेम करना है, टू मोल्स लेंगे एसिड के और उसमें से एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव कर देंगे तो क्या बचेगा हमारे पास, H four P two O seven. तो इसका नाम क्या हो जाएगा, pyrophosphoric acid. In the same manner हम एच एन ओ थ्री लेंगे। एच एन ओ थ्री भी एक ऑक्सी एसिड है। एच एन ओ थ्री के टू मोल्स लिए हमने और इसमें से एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव किया तो यहाँ पर क्या बचा, एन टू ओ फाइव। लेकिन हमें यहाँ पर दिख रहा है कि एन टू ओ फाइव एक एसिड नहीं है बल्कि ऑक्साइड है, इसलिए हम यहाँ पर pyro टर्म यूज नहीं करेंगे। तो एच एन ओ थ्री का pyro एसिड फॉर्म नहीं हो सकता। तो ये भी एक क्वेश्चन आ सकता है कि in which of the following acid pyro is not possible. तो हमारा आंसर होगा एच एन ओ थ्री। सेकेंड हमारा आता है meta. meta प्रीफिक्स कब यूज करते हैं, तो यहाँ पर हम एक मोल ऑफ ऑक्सी एसिड में से one molecule of water remove करेंगे। तो याद रखिएगा pyro में दो एसिड में से पानी निकालेंगे और meta में एक एसिड में से पानी निकालेंगे। बिल्कुल सिंपल सा ट्रिक है। तो हमारा पहला एसिड है H three P O four phosphoric acid. इसमें केवल एक मॉलिक्यूल लेना है इसका, इसमें से जब वाटर निकालेंगे तो क्या बचेगा? H P O three. H P O three भी एक ऑक्सी एसिड है क्योंकि इसमें तीनों प्रेजेंट है, नॉन मेटल, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इसका मतलब ये ऑक्सी एसिड है। It means हमें पता लग गया कि इसका भी meta पॉसिबल है और इसका नाम हम लिखेंगे metaphosphoric acid. In the similar manner H three B O three, boric acid का एक मॉलिक्यूल लेंगे, वाटर रिमूव करेंगे तो क्या बचेगा? एच बी ओ टू। इसे हम कहेंगे मेटाबोरिक एसिड। इस तरह से हम किसी भी ऑक्सी एसिड का meta एसिड बना सकते हैं। इसके बाद है ऑर्थो। ये सबसे आसान है। ऑर्थो के केस में क्या है, ऑर्थो उन पार्टिकुलर ऑक्सी एसिड के आगे हम लगाते हैं जिनका meta पॉसिबल होता है, यानी कि जिन ऑक्सी एसिड का meta बन सकता है उनके आगे हम ऑर्थो यूज करेंगे। इसका मतलब इसको हम ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड भी कह सकते हैं या फिर सिंपली फॉस्फोरिक एसिड भी कह सकते हैं। इसी तरह से हमने H three B O three का meta बनाया था तो इसे हम ऑर्थोबोरिक एसिड भी कह सकते हैं और सिंपली बोरिक एसिड भी कह सकते हैं। इसके बाद है हमारा हाइपोअस एसिड, जैसे कि हाइपोफॉस्फोरस एसिड, हाइपोनाइट्रस एसिड। तो वो कब यूज करते हैं? तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपली अस एसिड में से एक ऑक्सीजन एटम को रिमूव कर देंगे। अस एसिड जैसे कि क्लोरस एसिड, सल्फ्यूरस एसिड, इनमें से एक ऑक्सीजन एटम रिमूव कर देंगे। For example H N O two, nitrous acid, ये एक अस एसिड है, तो इसमें एक ऑक्सीजन रिमूव करेंगे तो क्या बचेगा? एच एन ओ, बट ये एग्जिस्ट नहीं करता है तो हम इसे डायमेराइज कर देंगे तो ये हो जाएगा H two N two O two, इसका नाम हो जाएगा हाइपोनाइट्रस एसिड। इसके बाद है chlorous acid H C L O two, तो इसमें एक ऑक्सीजन रिमूव करेंगे तो क्या बचेगा? एच सी एल ओ, और हम इसे एच ओ सी एल भी कह सकते हैं, तो इसका नाम हो जाएगा हाइपोक्लोरस एसिड। इसके बाद लास्ट हमारा बचा है हाइपोइक एसिड, ये रेयरली यूज होता है। इसमें क्या करना है, pyro एसिड में से एक ऑक्सीजन निकालना है। For example H two S two O seven, ये पायरोसल्फ्यूरिक एसिड है, तो इसमें से एक ऑक्सीजन रिमूव करेंगे तो क्या बनेगा? H two S two O six, तो इसका नाम क्या होगा? हाइपोसल्फ्यूरिक एसिड। तो इस तरह से हम pyro, meta और हाइपो एसिड्स के फॉर्मूले को फाइंड कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।